हो गहां, साट करें ग्रेन रेवलुशन में जो एक वीट और राइस आया था राइट तो राइस कहां से लिया था आंसर इस लुजॉन आइलेंड और फिलिपाइन्स वहां से राइस की वराइटी आई थी और वीट बिल्कू सही कह रहे हो मैक्सिको ठीक है और क्या था वोमग में नैशनल पार्ग, वाइललेफ सेंचुरी, बाइस और रिजर्फ क्या डेफरिंस है वाइललेफ सेंचुरी क्या होती है तो भई सॉयल चेप्टर पड़ क्या है कोई इससे पहले वाले पड़े हाँ भई गंडग दो उससे बनी है, स्ट्रीम से बनी होती है ये गंडग रिवर जो है दो स्ट्रीम से बनी है, कौन कौन सी आपकी घागरा जो है घागरा जास निकलती है ये तो इतनी वार बोल चुक हो, कल पर सो भी माप्चा, चुंगो, ग्लेशियर है ना इसकी तीन वो कौन सी है तिला, से्थी, बेरी ये important है तिला, से्थी, बेरी तीन स्ट्रीम से हैं, घागरा की important है, बिल्कुल एक्जाम के लिए कौन कोसी की main stream का नाम क्या है अरोन अरोन, is the main stream of कोसी उसमें कौन सी दो रवर मिलते हैं फिर तैमूर कोशी और सोन कोशी है ना और उसके बाद उसका नाम बजलता सब्त कोशी में and then it's come to India as a कोशी कोशी it is also called sorrow of बेहार तो मुझे बताओ कि अरनाचल प्रदेश की tribes west to east मौपना, अबोर मीश मी नीश की नागाज नागाज बेशक नागा लेंड का है लेकिन कुछ नागा उधर भी मिलते है तो मता हो मुझे कि बुग्याल्स काँ पर है उत्रा गणिमाल लेहाज उपर जाएंगे बुग्याल्स होते हैं वहाँ पर क्या करते हैं बुग्याल्स हार grassland बिल्कुछ भी मिट्टी जहां पर आप उगाते हैं खेती तो आप बुग्याल्स होता है मिट्टी हीमस होता है होता है मिनरल पारिटिकल होते है होते है पानी होते है सोईल में सोईल मॉइस्ट्र येस पानी भी होता है एर होती है लिख लो फिर सोईल is made like components of soil components of soil are mineral particles हीमस water and air ये question आया हुआ है चार ये option है अब एक गलट डाल दे कुछ भी डाल देगा प्रटावान लो इसका mineral particles, हीमस, water and air कभी भी सोईल उठाना तो गरम करके देखना भाप से निकलेगी और air क्यों कह रहा हूँ, air नहीं होगी तो roots किसे सास लेंगी है ना, oxide के form में oxygen ऐसे वगरा रहता है, normal roots को सास लेने के लिए air होगी ही होगी, कैसे लेगी बन, osmosis के थूँ, होता है ना, air exchange osmosis ठीक है, पत्तो से भी होता है, लेकिन osmosis से भी आपकी air ही दो जो जा रही है water भी जा रहा है अलग gases भी जा रही है, पत्तो से होता है no doubt you are very right, लेकिन वो अलग, वो like this is for stromental opening, पत्तो वाला system है इसमें भी air है, आपका, oxide formation होती है जितने भी आपके soil में क्या खेंगे आपके, जितने भी आपके क्या होते हो, जैसे आपके minerals, ना जैसे iron धर्ची से निकलता है, तो iron oxide की form में निकलता है, तो oxide कहां से आईगी, समझ रहो, कुछ air से भी आई, कुछ मिट्टी में भी, तो मिट्टी में air है, ऐसे मानना है, okay तो यह चार चीज़ है, mineral, humus water and air okay, soil forming process, soil बंती कैसे है और किस पर depend होती है, लिख लो इस soil forming factors are major soil forming factors are, किस पर depend होती है, यह भी question CDS माया हुआ है, सबसे parent material, देखो तुम्हें पता है, soil कैसे मन रही है, पहाड की मिट्टी तूट रही है, या किसी बड़े पत्री मिट्टी तूट रही है, ठीक है, तो depend किस पर करेगा, पहाड पर करेगा, नहीं कि उस parent material पर करेगा, किस चीज से मिट्टी तूटी है, है ना, कौन सा पत्थर तूटके मिट्टी बना है, तो उस parent material तो depend करेगा, नॉम्हें सी बात है, तो लिखो number one, parent material, उके, parent material, अगला है relief, वो कितना slant है, जितना ज़्यादा टेपर होगा, उतनी जल्दी मिट्टी बनेगी, इसको ना, second book में समझाऊँगा, यह लिएक weathering process होता क्या है, आपकी मिट्टी, normal बतारों, बनती कैसे है, और यह सारे process उसी पर लगते हैं, एक process कहता है, weathering, weathering process से soil बनती है, weathering क्या होता है, weather के जो elements है, जैसे की rainfall, rainfall, temperature, elements of weather, जो हम आप weather के बारे बताते हैं, pressure, करवाया था नो उसन, अबे बताओ न अबे, elements of weather, climate में नहीं बताता है यह सब, जब pressure होगे रहा, जब यह के रहे हैं पढ़ता है, elements of weather ही तो हही है, ठीक है, आपका एट है, यह, these are main thing, जो की आपका act करता है, किसी पे, किसी पेरेंट मेटेरिल पे, जो क्या होता है, कैसे, कैसे soil बन रही है, soil is basically, the finest particle of matter, है ना, समझा रही है, छोटी वटी मिटी एक तो महीन टाइप, soil है वो, कैसे बन रही है, suppose एक पत्थर है, ओके, यह पत्थर है, इसमें हलका सा wedge create हुआ, due to some pressure, पानी आया, पानी आपे बर गया, समझा रही है, पानी बर गया, अब यह क्या हुआ, due to some temperature action, दिन और रात के विए से, suppose जमो कुश्मीर है, रात में यह पानी जम गया, दिन में पिगल गया, तो क्या हो रहा है, freezing and thawing हो रही है, प्रपर तरीके से, तब जब यह जमता है, यह अपने इस पे, pressure मारता है, इन पत्थर पे, तो जो यहाँ पे हलका सा crack था, वो पूरे पत्थर को तोड़ देता है, भी खराब हो जाती है, दूप में रखे रहो, रंग उड़ जाते हैं लोगों के, तो पत्थर भी तूटता है, due to differential heating of different parts of that thing, that rock, rainfall, जहाँ पे जहाँ उसे निकला, rainfall से क्या हुआ, आपका rainfall आया, यहाँ की मिट्टी वहाँ पे ले गया, और वहाँ पे deposit कर दी, राइट, बहाव से, like erosion and deposition एक साथ होता है, erosion क्या हुआ, एक जहाँ से मिट्टी उठाई, वहाँ से erode कर दिया, और एक जहाँ से मिट्टी गिरा दी, वो deposition हो गया, यह क्या elements of weather हैं, अपर्ट रॉम दिस, आप देखते होंगे, किसी घर में people का पेड़ हो जाता है, देखा है, तो यह biological activity है, वो तोड़ देता है उस area को, simple जी बाद, roots penetrate होती जाती है, देखे होंगे अलका फूल का, अपने आप उख जाते होंगे, अपने आप उख जाते होंगे हैं, अरे इतने सारे मतलब आपके insects हैं, ठीक है, pollination कैसे होती है, बिल्कुल wind आता है, wind आ रहे हैं, wind भी लाएंगे, desert area में क्या होता है, erosion deposition कैसे हो रहा है, wind के वाइसे हो रहा है, यह ज़्यादा desert area में काम करता है, यह जो इसका कहां से आया, बीज या जो भी पौदर टाइप, winds कहीं से भी लाती है, insect यहाँ बेटें, वहाँ पे किरा दिया, वहाँ पे कुछ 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 कंडिशन मिली, जैसे सावन के मौसम में, बहुत सारे पेड अपने आप उख जाते हैं, the reason is only, winds and insects and all this, यहाँ कि जैसे अगर तुम नौमलेक बाद बादाता हूँ, suppose को एक पेड किसी river के किनारे है, उसकी leaves तूटके river में गिरी, समझा रहे हैं? और वो पत्ता पर कहा जाएगा, किसी को भी नहीं बता, ऐसे ही क्या करते हैं, जो आपके insects होते हैं, वो एक फ्लार पे बैठते हैं, फिर कहा जागे pollinate करते हैं, nobody knows, तो इस तरही जग्रीन रहे हैं हमारे पास, और यह भी question आया था, कि यह science का पार्ट है, कि मतलब कैसे क्या हो रहा है सब, कि अगर insect को खतम कर देंगे, तो क्या pollination में decrease होगा? बिल्कुल होगा, है ना, तो यह गहान ही है, तो ऐसे soil बनती है, एक मोटा मोटा बता रहा हूँ, यह second book का पार्ट है, weathering elements आपके climate का पार्ट है, जी कैसे बनता है, समझा रहे हैं? तो parent material पतल रहे, क्यों है factor important? जिस area पर यह मामला लगेगा, वो तो important है, तो parent material, second is relief, third is climate, जैसा वहाँ का climate, वैसे वहाँ की soil, vegetation, पेड पॉदे, यानि vegetation होगी, बाइलोजिकल एक्टिविटी बता ही हल्की फुल की, and biological activities, biological में humans भी आते हैं, तो soil forming process की humans क्या करते हैं? soil को degrade भी करते हैं, है ना, हम क्या करते हैं, खेद खरीद लें, वहाँ पे क्या होना है थे land area बना दिया, soil जो अच्छी थी बेकार कर दी, तो these are factors, responsible for soil formation, formation में वोई degradation, erosion दोनों हो रहा है, तो these are factors, ये normal दो question यहाँ से आते हैं, दो question यहाँ से बनते हैं, अब आता है हमारे बास, कितने type की soil हैं हमारे all over India में, open the map, map देखो, दिख रहा है map, उसी में, अगले page में, तो ये map है, हमारी soils of India का, इसमें देखो, एक लिखा हुआ, alluvial soil, दिख रहा है, alluvial soil क्या होती है, जैसे गंगा river system, जैसे northern plains में दिख रही हैं, और वो ये आपका, UPN बेहार वाला part है, mainly, most fertile land, alluvial में कौन कौन से part होते हैं, खादर और बांगर, ये वही soil है, खादर बांगर वाली, ओके, ये हलका सा बीच में से होती हुई, नीचे तरफ गुजरात में ही मिल रही है, दिख रही है, तो ये ध्यान में रखना है, ये छोटी छोटी जो parts है, ये बड़े ध्यान में रखना है, जैसे alluvial soil, तो based on like, most fertile soil है, इंडिया के major part में ये ही soil है, alluvial soil, ठीक है, major 40% of area of India, इस surrounded by fertile alluvial soil, ठीक है वही, ये एक आहान है, तो different type of soil है, alluvial soil है, black soil है, laterite soil है, red and yellow soil है, तो ये different type of soils हैं, इंगी characteristics पूछी जाती हैं, लिख लो फटाक से, alluvial soil, लिखो different types of soil in India, डालो, types of soil in India, number one is, alluvial soil, जिसमें लिख लो, they are found in 40% part of India, they are found in 40% part of India, these are depositional soils, रिवर से आ रही हैं, ब्रेंग बाए, ब्रेंग बाए, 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 बाए बाए, बाए तुम्हें इसने नहीं दे रहे, ब्रेंग बाए, रिवर्स और स्ट्रीम्स, ठीक है, question के step से आता है, कि, कौन जी soil है, उसमें क्या क्या मिलता है, और वो soil कहा कहा मिलती है, ठीक है, question step देखे लिए हैं, P.I.Q. करते हैं रो साथ साथ, दिख जाएंगे सारे कुशे, यही तो बोलो, discussion में बताता रहोंगी, important क्या part है, found in northern plains and river valleys, northern plains and river valleys, in narrow corridor of Rajasthan, narrow corridor of Rajasthan, दिख रहे हैं नो, narrow corridor दिख रहे हैं, look at here, dot dot, narrow corridor दिख रहे हैं, narrow corridor of Rajasthan, and parts of Gujarat, दिख गया, और कहां मिलेगा, यह देखो, coastal areas of, deltas, deltic area में मिलते हैं यह, है ना, rivers, मझे delta parts में, delta area in peninsula, ओके, लेख लो, there are two types, there are two types, khadar and bangar, khadar कौन सी होती है रहे हैं, most fat, most fat, वो तो होती है, khadar को क्या बोलते हैं, new alivium, and bangar, बूरी, old alivium, ठीक है, khadar and bangar, इनके quality है, coastal plains, they are found in deltas, deltas of coast, ये बोलाता है, ठीक है, delta में मिलते हैं, delta में, और delta कहा मिलते हैं, eastern peninsula, अना, कौन से river बनाती है, क्याना में प्रशांद, delta, चार main river बनाती है, इसकी, थोड़ी हुई है, ठीक है, खादर is new alivium, and bangar is old alivium, ठीक है, ठीक है, इन दोनों में कंकड मिलते हैं, इन दोनों सोयल में, कंकड मिलते हैं, लिख लो, कंकड formation, कंकडs are found in, खादर और बांगर बोथ, कंकड मिलेंगे, छोटे-छोटे, calcareous material, कंकड, यह पूछता है question, कि कंकड किस सोयल में मिलेंगे, एक तो इसमें मिलते हैं, और एक, आपके एरेड़ सोयल मिलते हैं, बताएंगे, उसको भी आगे लिख वा दूँगा, यह दोनों में, छोटे-छोटे-छोटे-छोटे कंकड, क्या, कंकर, यह कोई नहीं कारे, कोई लिक्कत नहीं, यहीं आएगा, कंकर-Calkerious material, Calcareous concentration, कंकड कहते हैं कंकड लिखो normal konkur're only legit अकर जो लिख्वारा हो लिख ले घर दिञे और जिड़े ऑप पर में आराम से, ठीक है, इसमें लिख लो, एक ब्लक सॉइल विल्कुल मारास्टरा सदन कजष्राड सरन गुझरां और चोटे-चोटे-चोटे पैच में भी उन सब्कुरें नेगग Colon भी एघटष देख सरागटौर दूसरील झालक पहले शीज दुरुश चीज़ इस करें थी जी युआब और नेग अचनल-दृ동 तो रेगर मिर्दा किसको बोलते हैं, इसी को बोलते हैं, और किसकी काहनी, यह self-plowing soil भी है, क्या है, self-plowing soil, क्या होता है देखो रेधर, यह soil है जब rainy part होता है rain rain होती है यह पानी सोकती है देखो पानी दीरे सोकती है और धीरे ड्रामलब उसको निकालती है तो दीरे पानी सोका तो इस फूल जाती है ठीक है? फूल गई और जब पानी इसमें से evaporate होता है यह shrink होती है इससे क्या होता है इसमें crack develop हो जाते है क्या हो जाते है तो इसलिए क्या हुआ बिना खेत को हमने cultivate करें अपने आभी प्लो हो गया है तो self-flowing soil भी कहते हैं इसको समझा रही है क्यों self-flowing कहते है समझा गी लिख लो black soil it is also called mature soil and reger soil it is also called mature soil and reger soil found in parts of gujarat maharashtra madhya pradesh and some parts of tamil nadu यह option आया है तर यह tamil nadu का बच्चे गलत करके आये थे उन्होंने वो छोटे बच्चे देखे ही नी tamil nadu में मिलती है ठीक है because because cotton is grown in these soils जातर cotton होगाते हैं यहांके लोग इस soil किसके लिए cotton के जादा अच्छी है therefore it is also called black cotton soil therefore it is also called black cotton soil समझा रही है it is also called self-plowing soil it is also called self-plowing soil अगला अगला जो red and yellow soil एक साथ लिए red and yellow soil important नहीं है इसका जो importance था जिस question के लिए यह लिखवा दिया इसमें से अगर black cotton soil question आयेगा तो क्या आयेगा क्या इसे regress soil बोलते हैं बिलकुल बोलते हैं और क्या आयेगा क्या इसमें cotton होगा सकते हैं अरे बिलकुल होगा सकते हैं कि कहां कहां पे मिलेगी और इसको self flowing बोलते हैं बिल्कुल बोलते हैं ये question बनेंगे समझा रहे हैं हमें क्या क्या थोड़ना ये भी पता होना चाहिए एलोवियम में वो question आ सकते जो उसना पूछा इसमें नहीं आ सकता नॉर्मल सी चीज है अगला है red and yellow soil जनरली पैनेंसुला वाले जहां पे less rain part होता है जहां पे rain कम होती है वहां पे red and yellow soil मिलती है देख रहे हो देख रहे हैं black cotton soil के right में east में red and yellow soil है red color क्यों होता है iron oxide की वज़े से ये question आता है why red and yellow soil have red color red कब होगी जब उसमें पानी होगा और जब dry होगी तो yellow soil हो जाएगी हो ठीक है color change की बता रहा हूँ तो लिख लो इसको फिटाक से red and yellow soil found in found in areas of low rainfall areas of low rainfall in eastern and southern parts of Deccan Plateau ठीक रहे हैं इस्टर अशदर पर्ट लो इस्टर पर्स of Deccan Plateau the soil appears red because the soil appears red because of presence of iron oxide because of presence of iron oxide okay in dry when it is dry it appears red when it is hydrated just a panidia kaisi hogi yellow dry it appears red color soil red and yellow soil and when it is having hydration it is hydrated it appears yellow अगला है laterite soil laterite soil देखो रहे laterite soil उस जगे मिलेंगी देखो laterite soil का मिलेंगी जहाँ पे high temperature and high rainfall होगा देखे रहे हैं काँ पे होगा western guards में होगा हैं वहाँ पे laterite soil गारोगासी जहनते होली hills पे देखो कौनसी soil है laterite soil क्या होता है ज़्यादा बारिश होने के विएसे ने बताया था उस टामी जब मौनसून करवा रहा था ज़्यादा बारिश होने के विएसे soil आपकी remove हो जाती है तो वहाँ पे जो बचता है वो बहुत बेकार क्वालिटी की soil बसे जह लेटराइट soil कहते है later मतलब होता है brick ठीक है तो यानि ये soil वो है जो bricks बनाने के लिए ज़्यादा काम आती है काम की ने crop क्या होए इनमे तो brick बनाने के लिए काम आती है laterite soil इनमे एक process होता है ये बहुत बार पूछा गया है leaching क्या होता है leaching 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 phenomena occurs in laterite soil why because leaching होता है उपर की layer को निकाल लेना leach कर देना वहाँ की soil को leach होगी जो बता रहा हूँ because of high rainfall तो leaching की वज़े से ये infertile हो जाता है मामला ठीक है infertile leaching की वज़े से आपकी जो main soil है जो fertile soil है high rainfall की वज़े से उसकी soil leach होगी और इससे क्या होँ वापे जो बेकाराव लाजा हो laterite soil बचिए समझा रहे है leaching phenomena क्या होता है समझा रहे है कि मिल्ब कैसे क्या हो रहा है बार इसकी वज़े से infertile हो जाएगी mainly laterite में होती है समझा रहे हो तो ये कहानी है brick बनाने ले काम आती है southern parts में southern parts में किसी की पार्ट में इसमें कुछों कुछ मिलाते है जैसे like potassium अगरा कुछ भी मिलाएंगे बाहर से fertilizer होगेरा इसको थोड़ा fertile बनाते है थोड़ा सा तो वहाँ पर ये लोग काजू उगा लेते है तो laterite soil काजू के लिए भी famous है काजू cash units काजू उगाने के लिए काम आती है देखो laterite soil कहांगा मिल रही है मुश्क दे दो-तीन जगे है ना लिख लो laterite soil में अब laterite soil फटाइन वह पर यह बहाँ गई वह दूसरे चली डिपोजिशन हो गया erosion डिपोजिशन हो जाता है आसपास देखो वह जाली बात है पहाडों से मिट्टी तूटती है गंगा में और काँ पे आती है Northern India में कितना दूर चली जा रही है देख रहे हो तो like that only और वह जाता है आस्वार है रवाँ खर बाता है खर रहे है लाता है। आस्वाटतर मेंस ब्रिक therefore laterite soil is used for brick making later means brick therefore laterite soil are useful for brick making laterite soil forms due to leaching by the tropical rainfall leaching process question leaching rate rate soil which soil is brick making and laterite soil okay read laterite soil red laterite soil in Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Kerala in Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Kerala is useful for bricks sorry bricks use for cash units like trees crop like cash units okay now normal map arid soil arid soil 1 minute this is the first thing this is the self-flowing this is the self-flowing this is the self-flowing this is the self-flowing arid soil arid arid high temperature dryness there will be arid soil there will be arid soil like the Rajasthan part west of Aravalis right Bikarneri desert there will be this soil there will be understand arid soil just one thing this is the same thing this is the same thing this is the same thing in this soil we also have kankars kankar here aloveum okay so this is the same thing arid soil arid soil arid soil saline soil this is the very important soil saline soil saline soil saline soil saline soil there is no map but I am going to tell you that I am going to tell you this is the main soil this is the main soil slain soil seline soil a lot then this is the only one the main soil thisまり as far as, the main soil when a planned soil esther theme along the field this best mean meaning what this means beaches, coast में मिलेगी right, जो कि आपकी LVL soil थी, coast में वो saline हो जाते है because of this thing right, see what a intrusion से second चीज क्या होती है, green revolution over irrigation over irrigation जब हम ये पौदा है ठीक है, यहाँ पे हमें पानी चाहिए ताल का सा, इतना सा हमने पानी मर दिया इतना जादा तो पानी क्या होता है, evaporate हो जाता है, ठीक है और उपर salt, salt बच जाता है समझा रहे है, because of capillary action capillary action की वज़े से over irrigation से salt concentration बढ़ जाती है, जब हम ज़्यादा पानी दे देते हैं, saltness salt of that soil increases, the soil becomes saline, it is one of the big reason, demerit of green revolution ठीक है भई, अब ये problem है, अब इंसान का solution भी होता है तो इसको saline को ठीक करने लिए क्या मिलाते हैं, gypsum क्याइड करेंगे gypsum ये बहुत बार question आए कि gypsum समझागी gypsum किस soil में मिलाएंगे और क्यों मिलाएंगे gypsum हम saline soil में मिलाएंगे ताकि उसी salinity खतम हो जाए समझा गया, saline soil normal alluvial soil की वैसे लाइक कि ये जो over irrigation, ज्यादा operation हो जाए आपके sea water intuition हो जाए soil के पास in that case, you will have the increases of salinity of that soil, समझा रहिए लिख लो इसको भी saline soil में due to saline climate due to dry climates poor irrigation or we can say over irrigation poor irrigation, comma over irrigation comma intrusion of sea water in the coastal plains intrusion of sea water in the coastal plains the soil becomes saline अब saline हो जाती है तो ये बिजारी infertile हो जाती है ठीक है, sterile जैसे कहते हैं banjar तो इसे हिंदी में उसारा soils भी यहते हैं उर्वरा, उसारा उर्वरा मतलब fertile और उसारा मतलब sterile it is also called therefore therefore it is a sterile soil s-t-e-r-i-l-e sterile soil also sterile it is also called sterile soil और उसारा soil u-s-a-r-e sterile को यह सारा भी बन्जर ना? लिगो in in northern plains due to over-irrigation due to over-irrigation and good evening due to over-irrigation due to over-irrigation and capillary action of water the salt concentration of soil increases the salt concentration of soil increases this is removed by this is removed by adding gypsum to the soil adding adding gypsum to the soil gypsum add कर वा दिया? saline soil में? बढ़िया हो गया यह गानी soils की एक है pt soils marci soils marci marci वाले अरिया है मिलती है जहां पर तो यह जिपसम add करने सो उसकी fertility बढ़ जाती है? बिल्कुल बात करना जिपसम add करते है आपके यहां पर भी जाना पंजाब में over irrigation हो रखा है तो इन्होंने क्या अगर आब यह लोग कहना देखो आपने गाव में देखियों irrigation जो होती है proper वो जो बनी होती है canal टाइप छोटी जोटी उस उस खोल दिया तो पानी पानी आये जा रहा है लेकिन अब modern technique होगी है drip irrigation यूज होता है sprinkler system यूज होता है drip irrigation ज़्यादा से ज़्यादा सही होता है sprinkler drip drip ज़्यादा सही रहता है दोनों ही महंगे होते है तो यह जो आपकी PT soil और मार्शी soil है normal नाम से पता लग रहा है कहां मिलती है जब में मार्शी दल दल वाला area तीरे deltas वाले area मिलेगी knots वाय से को ऐसे बड़ी बात नहीं है तो इसी के starting की पांच से soil में से question आता है ज़्यादा questions सच बता रहा हूँ कहां सहेंगे black soil में सहेंगे क्यों से तीन से नाम है cell flowing भी वही है आपकी रेगड भी वही है आपकी black cotton soil भी वही है और black भी वही है तीक है mature soil भी वही है बताओ black होगी ओके आपके questions आते हैं leaching से यानि की laterite soil से laterite soil में leaching होती है क्यों होती है पता लग गया rain आई सारे soil उड़ाके लेगी simple सी बात okay soil में एक part है हाँ soil erosion तुम soil पढ़ क्या है मुझे बताओ what is soil degradation and what is soil erosion difference बताओ दोना soil में से question आयागा इसी chapter से आगा और कहीं से नहीं आएगा इतना याद रखना soil word देखना सीधा दिमाग में soil का erode होना हट जाना due to action of like river wind water ये सब rainfall उसे soil erosion कहते है उपर ही soil जैसे later right में हुआ था मामला वैसे टाइप उपर ही soil का हट जाना degradation क्या होता है fertility decrease करना soil मतलब soil जानी रही लेकिन हमने क्या कर रहा उसमें extra क्या आपने इतने सारे pesticide और weedicide ने सारे मिला दिये बेचारी soil के fertility ही गतम होगी ठीक है saline मन गई है soil banjar होगी degrade होगी है समझा रहा है इसमें soil के जानी रही है वही है लेकिन वो बेकार होगी है तो ये fertility decrease होना और ये soil ही उड़ जाना समझा गी जा चुकी होती है उसे sheet erosion कहते हैं कि उपरी sheet sheet चली गई समझा रही है तो water erosion सबसे खत्रणाग होता है कि water अपने साथ mix करके लिए या तो लिख लो erosion by water is most dangerous ठीक है सबसे खत्रणाग किसका होता है water का erosion by water is most dangerous and harmful ठीक है इस कोई है रहे मद्धवर्देश अले इरिया के पास का मुंदेल खंड आज अम्राग आया है नहीं बिलकुल वहां पे water जोन ऐसे हो रहा है कि वहां पे गुलीज बन गई है गुलीज मतलब गली वाली वाली वेरी गुड तो गुली पान सिंग तो पर देख चंबल रेवाइन इन ही में रहता था तो उस चंबल रेवर के आसपा इतनी ज्यादा वहां पे water erosion हुआ कि गुलीज क्रेट हो गई है तो इससे क्या हुआ जो यह क्या है यह पहले खेत हुआ करता था बीच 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 में से वहां पे इतनी स्ट्रीम चोटी होटेने के लि युमन में हम बीट होता है और दिश लैक वाट काहुए चंबल बेषग से लेता है माम्ला तो चंबल बेषए में बहुत है इन्हें रहाइं रहाइं रहुन अर यह जो बन चोटी चोटी जिससे पानी बहर रहा है जो सौई ले जारी हैं साथ में गुलीज गुलीज रिल्स पहले रिल्स गुलीज बढ़ी हो जाती है तो लिख लो इसको कि due to soil erosion we found ravines ravines इन चम्बल Tamil Nadu and West Prangal area इन चम्बल Tamil Nadu and West Prangal area because of गुली एरोजन दिख रहे हैं ये तो ये soil वाला इतना ही वाला पाट था इसमे एक चीज़ है पहले वाली table देख लो एक बार soil का पहला पेश निकाल लो soil वाला इसमे ये table है inceptisols antisols, alfisols, vertisols, elitisols, mollisols ठीक है ये classification है US के हिसाब से US की जो department of taxonomy है उन्होंने ये आपका soil को classify किया ओके इंडिया नहीं बोला हम भी उसी बेस पर करेंगे तो इंडिया की Indian Council of Agricultural Research उसने भी ये काम किया और इसमें देख के बदाओ कौन से सबसे ज्यादा है तो ये chronology ऐसे याद कर लेनी है इनके chronology आती है बस इंडिया में कौन से soil सबसे ज्यादा है इस पर star mark मार लो इस टेवल पर ये जैसे ये इसमें बहुत सारी शीज आ जाएंगे ठीक है समझें ये based on texture and different thing ये इसका basis अलग है basis दोनों क्या अलग है वो texture है, color of soil है क्या-क्या हो रहा है, fertility and all उनका basis अलग है तो table के नाम पे chronology आपके पहाडों पे terrace farming होती है पहाडों पे terrace farming करनी चाहिए पहले क्या करते थे, लोग normal खेती करते थे तो करनी चाहिए पाडों पे खेती इससे ज़्यादा है तो नहीं करनी चाहिए ठीक है, लिख लो if the slope is 15 degree to 25 degree in hilly areas then we should do farming otherwise not ठीक है, एक economic practice के लिए अच्छे practice के लिए this is all about soil soil से इतना ही आएगा इससे ज़्यादा नहीं आएगा अग्ला एप्टर कुलो natural hazards and disaster natural hazards and disasters देखो यार जिसे earthquake होता है right क्या होज़़ earthquake बस और और किसे जीसे नहीं आएगा अग्ला इससे नहीं आएगा धरती लेगी वो भी earthquake आएगा और कैसे आता है dam dam से ज़र इतना सारा पानी एक सार गिरात है ना तो धरती कामती है वागी shaking of earth crust इसकोल earthquake और वो shaking किसे भी हो सकती है mine में आप जाएंगे पुरा पहाड गामता है उससे भी earthquake हो रहा है तो इस इस अर्थकुएक नहीं होता है कि करवाएंगे इसको तो क्या है काहानी natural disasters आपके अलग-अलग है जैसे आपके earthquake है tsunami है ना landslides, आपकी floods ओके, अलग-अलग variety है इसमें important एक table page फल्टो ये जो नीचे अली table है ये table important है सीधा आएगा बोलेगा blizzards किसका example है atmospheric disaster का blizzards एक wind होती है इस तर टाइब अफ विंड in North America ठीके, जो बैती हैं वहापे तो ये अलग इस पर star mark मार लो कलियाद करके आओगे इसको ये जो अलग-अलग atmospheric लित्रोस्फेरिक क्या बोलें लेंड वाले थे क्या बोल रहा है उसको atmosphere अगला क्या है terrestrial हाँ अगला equating biological जैसे आपका ये था बाइलोजिकल वाला coronavirus biological disaster रहे जास्टरी तो साह एक तरीके से इतने सारे लोग मर गए राइट locust attack टिड़े आगे थे अभी पाकिस्तान से ये भी क्या है biological जो biological part से जुड़ा हो biological जो पानी से जुड़ा हो वो hydrological जो आपका lithosphere से जुड़ा हो यानि land area से जुड़ा हो terrestrial और जो किसके वे से हो रहा है atmosphere की वज़े से हो रहा है वो क्या होगा atmosphere draught draught क्यों होता है होता तो land पहले लेंग क्यों होता है पानी कमी की वज़े से that's right this categorized in this one this atmospheric समझा रहे है cyclone hailstorm hail storm हो ले यह आपके क्या है basically atmosphere की वज़े से हो रहे है तो इस table में यह important है कि क्या कानी है इस chapter में अर्थ को एक नाम का topic है normal है इसमें लेकिन उसके importance है second book में कि क्यों होता है किस wave से होते है किस new type की wave होती है तो second book में अच्छे ज़े करवा हूँ उसको soil erosion को भी natural disaster बिल्कुल disaster है वो naturally disaster है वो disaster है यार आपका proper से हो soil erosion हो रही है आपकी food insecurity बढ़ रही है the kind of disaster इसमें यह है एक इसमें topic है tsunami की बारे हैं बता जिते हैं हलका फुलका earthquake second book में करवाँगा मैं ठीक है shaking of earth होती है earthquake normal लेकिन earthquake में देख लो इसमें map देखो बटाक से earthquake वाला map दिया हो इसमें सबसे अधा high risk zone कहां पे हैं वो earthquake के अब यह इंडिया की बात कर रहे है north east में दिख रहा है north east वाला area some parts of utrakhand some parts of himachal some parts of gujarat kach वाला area दिख रहा है this is kach peninsula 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 क्या होता है जो तीन सेट जे गिरा हो तो यह kach peninsula and this is kach peninsula या फिर काटियावर peninsula ओके तो kach peninsula में very high risk है some parts of kashmir valley kashmir himachal प्रदेश वाला area utrakhand वाला area भागलपुर यह गडवाल होगा यह ठीक है this is भागलपुर के बिहार वाला area उपर वाला area and पूरा नौर्थ एस्ट यह very high risk किसमे हैं very high damage risk zone में यही क्वेशन आता है mostly बताते हैं himalayas जो है देखो बताता हूँ कहानी क्या हुई थी nice question कि ऐसा क्यूँ यहाँ पर इर्थ को एक क्यूँ आते हैं यह यूरेशिया क्या है यूरेशिया आया और यह इस तरीखे से टकराया हूँ ठीक है यह सब उस इंडिया मानदो तो यह नहीं एक प्लेट है मतलब यहाँ पर एक boundary है हिमाल्या जहाँ पर बने है यहाँ पर एक boundary है जो की इस तरीग यूरेशिया प्लेट इस टकराया है इंडियन प्लेट इंडिया ओपन मैप वो देखो दिखाता हो तुमको ओपन इस वन हाई एटलस इसमें प्लेट्स वाले डियाग्राम खोलो अच्छे समझाएगा यह अला पेज नमबर 85 पेज नमबर 85 खोलो अरे पेज नमबर 85 बता तो रहूं डा एक लिए 85 85 आगे कर और और यह रहा उस तरफ देखो इसमें यह देखो इदर युरेशन प्लेट दिख रही है उपर और नीचे इंडियन प्लेट बॉंडरी दिख रही है तो जब यह नीचे से आई थी युरेशन प्लेट से टकराई देखो इदर तो यह कुछ इस तरी दो ठकराई किया अभी भी इस तरफ ऐसे से धक्का माररी है इसको समझा रही है यह नौर्थ ईस्टन पार्ट में अभी भी धक्का वाला पार्ट माररी है यही रीजन है Mount Everest कहां पर इंडिया के इस तरफ यह ना यही रीजन है कि यहां की Mount Everest अभी भी बढ़े जा रही है Because of this reason अब जब धक्का मार रही है तो stress है वाँ पर stress है तो कभी ना कभी energy निकलती है जब जब energy निकलती है अर्थक्वेक आता है समझ भाए है क्यों हिमालियन रीजन्स में अर्थक्वेक आते है ठीक है हिमालियन रीजन्स आपके जो हुआ गया था जहां से सुनना suppose यह है आपकी Eurasian Plate यह है आपकी Indian Plate तो इनके बीच में पहले C था क्या था समुद्र तो जैसे पास आता गया तो C की जो नीचल अला एरिया है वो डिपॉजिट से है नॉमल लेक्विस्ट्रेंट रिपॉजिट यहनी वाटर के रिपॉजिट से है वही उपर उठ गये जैसे आता गया पास आता गया वो उपर उठता उपर उठता गया ठीक है तो उपर रुटके उन्होंने हिमालया बना दिया तो हिमालया अर अनस्टेबल लेंड डेपोजित से बना हुआ है वो इसलिए हलका सा कुछ आता है लेंड्स्राइड होती है में रीजन लेंड्स्राइड हिमालयास में जादा क्यों होती है this is the main reason क्यों unstable land मास से बना हुआ है हलका से अर्थ को यह से करता है सारे सारे पूरा पत्री नीचे आ रहे है समझा रहे है यहाँ पे हेमालियास में आपका अर्थ को एकाने का यह कारण है because of this boundary सबसे stable हमारा जो है वो peninsular India यह है लेकिन यहाँ पे अर्थ कोई कारण है इसका क्या कारण है scientist में दूणना शुरूगा क्या कारण क्या है भी महारास्ट वाल एरिया में अर्थ कोई काने का फिर उनने पता लगा कि वहाँ पे आने एक करण है कि Indian plate में crack आ गया है तो यहाँ पे एक है लगा भीमा के पास भीमा फॉल्ट तो यह फॉल्ट के यहाँ पे अर्थ कोई आता है लातो रें महारास्ट्रा आ महारास्टम एक लेख है लोनार लेख वो crater lake है tectonic activity की वेज़े से बना हुआ है लेख लो इसको lunar lake in Maharashtra crater बतातों meteor से बना हुआ है वहाँ पे घड़ा हुआ तो crater बोलते है उसको ठीक है तो lunar lake is example of crater lake question आया हुआ है तो CRT बहुत बढ़ी है फिर भी से हो जाता समझा है इंडिया में एर्थ को एक इंडू रीजन की वेज़े से आते हैं वही रीजन है देखो उसके आसपास वही वही रेखस वाला हो जाएगा NCRT में देखो open NCRT देखो ध्यान से very high के पास जो high वाले है उसके आसपास यह दिख रहे है तो दिल्ली high में आता है दिल्ली is in high risk zone आया था ना भी कुज़न पहले रात में एक बज़े करीब तो पता मिल लगा था मुझे तो तो यह कहाने है बाकी बाकी जो low damage यह कोई इनका की मतलब नहीं है बाकी free of वो है question अमेंसा इन से आएगा यह और यह ओके earthquake वाला यह पार्ट है earthquake is basically shaking of earth energy निगलती है focus है यह second book का पार्ट है उसमें करौन अच्छे से तब समझ आ जाएगा तुमको अभी कर रहूँगा फिर वहाँ पर repeat होगा तो earthquake को वहाँ पर करवाएंगे reason क्या होता earthquake को वहाँ पर करवाएंगे ठीक है focus, hypocenter like epicenter p-wave, s-wave surface wave कौन जी गतरनाग होती है shadow zone यह सब उसमें करवाएंगे उसको अगला है tsunami tsunami क्या होता है जब earthquake समुदर में आता है जब भी earthquake समुदर के land में यानि focus वाला part जो होगा उसका hypo, like यह hypocenter और epicenter जब कहा होगा आपका focus समुदर वाले land, like sea surface वाले एरिया में होगा तो होता क्या है कहानी देखो कितनी प्यारी होती है tsunami क्या होती है anybody definition सुनामी यार vertical waves vertical high waves बहते तो हम बाड़ से भी है बहता साइकलों भी बाग ले आता है लेकिन बहता आपका सुनामी भी है तो आपकी जो vertical waves होती है they are called tsunamis बड़ी बड़ी जो waves आती है like ये बड़ी बड़ी आई इंसान टाइड अलगे बताएंगे उसको दुबा के लेगे ये इतनी बड़ी क्यों हो गई भई जब earthquake आया आपके समुदर वाले अरिया में earthquake आता है समुदर वाले अरिया suppose this is land area अर्थ को एक यहां पर आया समझ रहे हो ये अर्थ को एक आ गया समझागी तो यहां पर जब earthquake आता है focus is in focus is in sea surface area ठीक है मैं तो वाहां पर क्या होता है ये एक हलका सा wave create करता है ठीक है wave create करता है तो पानी ऐसे ऐसे अपने होता है समझ रहे हो ये वाला मामला होता है थोड़ा उपर थोड़ा नीचे crest and tro में ऐसे बदलता रहता है क्योंकि यहां पर गहरा ही होती है ध्यान से सुनना मेरी बात को क्योंकि समदर के बीचे बीच में गहरा ही है तो जो समदर में ship होगी उसको पता भी नहीं चले है कि सुनामी आ रखी है उसको हलका भी फील नहीं होगा लेकिन जैसे ही वो wave sea के पास आती है तो यहां पर गहरा ही कम होती है तो यह wave ऐसे ऐसे होनी है यहां पर सीधा ऐसे ऐसे जाती है क्यों टाइम तो उतना ही है तो टाइम परेड उतना है तो यह सीधा ऐसे horizontal wavelength ना होनी के जासे यह सीधा rise करती है इसलिए इनको shallow water waves भी कहते है shallow मतलब कम गहरा ठीक है? shallow water waves, harbor waves harbor मतलब जो आपके harbor के पास आ रही है सुनामी के नामे shallow water waves, harbor waves या सुनामी समद्र के जो बीचो बीच में होगा उसको सुनामी का पता तक नहीं लगए है वो बिश्कल से उसके भलकी सी ऐसे ऐसे होगी वो तो लहें normal है कोई दिक्कत नहीं है जब भी सुनामी है समद्र में भागना समद्र हा रही है क्यों यहां के लोग बिचारी तंग होते है क्योंकि वो horizontal सीधा उठना शुरू करती है वहाँ पर तो उसका proper है गह रहा ही तो ऐसे होजाती है normal लगि यहां पर ऐसे होने का उसका है निए पर सीधा ऐसे आती है अपना time period बचाने के लिए wavelength तो कम हो जाएगी यहां पर आप यह wavelength जादा है कितनी बड़ी wave बना लो ऐसे यह कहानी होती है यह wave पीछे से ही बनते हो आ रही है पीछे मतलब पीछे चला जाता है यह एक sign है कि अगर tsunami आ रहे पता कैसे बाटर लेवल कर जा जब यह वही तो बताना हो देखो ऐसे ऐसे move हो रही है राइट तो पहले पानी ऐसे गया जब तुम्हें लगता है कि tsunami आने वाली है समझा रही है और जब आगे आता है सीधा height पकड़ता है यह तो काम हो रहा है प्रेमर्स आगे पीछे मामला होता है यह मामला चल रहा है cello में यह तो दिक्कत आ रही है cello आया तो सीधा wavelength को कम मिली वो उपर चड़े गया this is the case एकदम ही पीछे न चलाता है यह चला गया पानी आएगा यह नहीं बढ़ के आएगा फिर क्योंकि उसको area नहीं मिल रहा है बीच समुद्र में गहराई है तो प्रॉपर उसको पता में चलेगा बीच में उस शिप रहेगी यह कहना चाहरा हूं यह question आया हुआ है कि if there is a tremor यानि company in the sea water क्या शिप वाले को पता लगेगा रतीवर भी बता नहीं लगा उसके में एक मीटर जादा ऐसे ऐसे उस होगे फर्क नहीं बढ़ता है मतलब फर्क नहीं बढ़ेगा उसको कोई tsunami आरे डर जा रहे हैसकुछ भी नहीं नतिंग ओके लिख लो इसको tsunami adding डालो tsunami adding डालो लिखता हूं इस शीज को तो जब भी सुनामी आये आप बीच में से टाइटनिक में बैटे हो तो डरने का नहीं ठीक है लेखो अर्थक्वेक अन वॉल्कनिक अर्प्शन्स अर्थक्वेक अन वॉल्कनिक अर्प्शन्स that cause seafloor to move abruptly that cause seafloor to move abruptly achanak से टेडा मेडा resulting in sudden resulting in sudden displacement of ocean water in the form of high vertical waves समझाना है high vertical waves को tsunami बोलता है high vertical waves are called tsunamis Tsunami T-silent होता है tsunamis और harbor waves क्या बोलेंगे और harbor waves और shallow water waves shallow water waves और seismic sea waves seismic मतले होता है seismic activity earthquakes related seismic sea waves लिख लो इसको लिख लो इसको the impact of tsunami is less over the ocean and more near the coast ocean and more near the coast ठीक है मही यह नॉमल दी चीज बागी ड्रॉट क्या होती है सूखा पढ़ना किसके से बढ़ता है पानी या नी पानी का ना होना ड्रॉट चार डाइब क्यों होती है यह नॉमल है यही कुछ ना दा इस ड्रॉट के तने डाइब क्यों होती है तो माहे meteorological ड्रॉट agricultural ड्रॉट hydrological ड्रॉट ecological ड्रॉट meteorological क्या होता है जब rainfall नहीं आ रहा है rainfall काम हो रहा है जिसके विज़े rainfall के ज़े सूखा पढ़ा है तो क्या हुआ meteorological agricultural ड्रॉट क्या है soil moisture में soil में moisture नहीं है तो आपका food नहीं उपा रहा तो उसे agricultural ड्रॉट बोलेंगे ठीक है मैं आपका hydrological क्या होगा नदिया नाले सूख गये ground water खतम हो गया उसे क्या है यह थर्ड वाला hydrological आपका जो reservoirs उनका पानी सूख गया hydrological ecological drought क्या है ecosystem पाने की कमी होने के विए से proper तरीके से काम नहीं कर पा रहा जानवर करतम हो गया है इंसान उनसे affect हो रहा है फिर ecosystem में अगर दिखकता रही है because of less water ecological drought normalic distalic difference है not that much important up to that level तो यह है आपकी पूरी book one this is book one ठीक है